नमस्कार दोस्तों श्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से दोस्तों शरदप्पु नीमा के दिन चंद्रमा सोला कला से परिपुन्ना होता है अर्थात केवल एक वर्समें आज ही की दिन चंद्रमा सोला कला से परिपुन्ना होते हैं अर्थात इस दिन अपने आभा से युकता होते हैं देखे चंद्रमा सोला कला से परिपुर्ण होते हैं इसलिए आज की दिन जो भी उपाया करती हैं अगर आप किसी भी पेड़ पोधी के जड़ को आज की दिन ला करके अगर आप चांद की रोशनी में रख देते हैं तो आप पेड़ पोधी की जड़ आज एक दिन मालच्मी इस संसार में आई थी अर्था समुद्र मन्थन से उद्पन हुई थी आज एक दिन भगवान श्री कृष्णा राश रचे थी तो आज मैं आप लोगों को शरद पुनीमा के दिन एक ऐसा जबरजस्ता मंत्रा के बारे में बताऊंगा जो मंत्रा आप र इस कर दिये तो सारे जिंदगी आपको परस्ताना पढ़ेगा मैं आप लोगों को शरद पुनीमा के दिन किये जाने वाले मंत्रा के बारे में बताऊंगा इस मंत्रा को चांद की रूशनी में बैट करके केवल आपको एक घंता जपना होता है केवल एक 108 बार आपको इस मंत हो जाएंगे दखन हैं द्वलत हैं रुपिया हैं यहां तक कि आपसे जो चीज इस संसार ने च्छीन है वह सारे चिजह आपको प्राप्ता होना शुरू होजाएंगे अगर आप आज के बिड़ो मिस कर दे तो तो सारे जिंदगी पस्ताना पड़ेगा ऐसे जानकारी पूर का कल्यान हो आप हमारे बिड़ो को देख कर कि कोई भी उपाया करते हैं उसमें आपको लाभ मिलते हैं तो हमें भी पुन्य की प्राप्ति होती हैं हमें भी खुसी मिलती हैं हम हर दिन बोलते हैं कि आप हमारे बिड़ो को देख रहे हैं तो आप हमारे विवरस नहीं है आप हम तक नहीं बलकि आप हमारे परिवार की हिस्तियां जो भी समस्य है जो भी कठ नहीं है बिल्कुल आप हमें कुमेंड करकी पुछें आपकी मदद की जाएगे देखे आज मैं आप लोगों को जानकारी बतारों जन ही तेमाम जन कल्यान करने के लिए अगर कोई बेक्तिस का दू महत्यक कहते तो उसमें उसका दोस है इसलिए मैं आप लोगों को बतारों जो जानकारी बतारों आप सभी की गरीबी निर्धनता जीवन में चाहरे परसानी तथा आब के जो पूरोस्वामें जितने भी धन संपति आपने लुटा चुके बरबाद हो चुके आप चाते वह स सारे संपति आपको प्रापत हो जाए इसलिए मैं आप लोगों को जानकारी बतारों बढ़ी देखना हमारे चैनल का मकसद है जनी तेमजन कल्यान करना देखे आपने रामचरीत मानास के बारे में जरूर सुना होगा रामचरीत मानस इतना बड़ा मंत्रा सागर है जिसके आ पायोंचन्द जो फोटा है तोई सब मंत्र हैं gemacht ना पर्वति को लिए से ध्यान से सुना अगर कोई भी वेक्ति आझ तूब्सी दौस ने स्वयं करें हैं जिहां तूलसी दास ने स्वयम कहे हैं अगर कुभी विक्ति रामचरीत मानस के कोई भी मंत्र को उठा करके जिस उपदेशक के लिए जबते हैं बिल्कुली उस उपदेशक के पूती होती जिवान में चरें आपकी परसानी दूर होगा, नवकरी रोजगार की प्राप्ति होगा, एक्छा पूर्ती की प्राप्ति होगा, हर असम्भो कार को भी शम्भो कर सकते रामचरीत मानस में इतना ज़्याद आपको मंत्रा मिलेंगे रामचरीत मानस के आपने शिद मंत्रों के बारे में जरूर शुना होगा इसी करम में आज मैं आप लोगों को एक ऐसा मंत्रा के बारे में बतारों जिस मंत्रों को केवल आपको 108 बर आपको सरद पुनी मगदिन जपना है आपकी पूरो समय में जितने भी पैसे खर्च कर चुके हो सारे पैसे आपको प्राप्त हो जाएंगे किसी ने किसी माध्धम से वा पैसे आपको प्राप्त हो जाएंगे अमर्जेंसी में आपको पैसे की ज्यादा जोरत है तो मैं जो मंत्रा बत कि अपने घर की तीजोरी में रखते हैं तो बिलकुल ही आपके दीन, हीन, दूख, तकलीप, परसानी सारे सब समपत हो जाते हैं शारप्रत हमें आप लोगों को सधारान जड़की बाड़े में बताऊंगा चलिए ऐसा कहा जाता है आज की दिन ध्यान से सुनना अगर कुभी वेक्ति अंकोल की जड़ल आते हैं जिहा रातरी कालिन में चांदनी की प्रकाश में चंद्रमा की प्रकाश में अंकोल नामे की जो पाउधा होते हैं इसे पारवती का शुरूप माना जाता है इसके जड़ल आते हैं और इसके जड़कों अगर आज की दिन चंद्रमा की रो आप दीवी देंताँ को देखना चा ऩारत पुनीमंग दिन, आज फिर नहरे वेगा नहीं, जरके बेवी देंताव आज यांजी की दिन लाने शरत पुनी मंग दिन दूसरा उपाएं बतारों ध्यान से सुनना है और आपको करना क्या है गया सुनना हम्ifications कि एक पउधा होता है पहलो है उसके जड़ को अगर लाया जाए और इसके पत्ते को लाया जाए इसके पत्ते में श्रीम लिखा जाए ये फिर इसके जड़ को लाया जाए और इसे चांद की रोशनी में रखा जाए और चांद के रोशनी में रखने के बाद इसे आप अपने तिजोरी में रखते हैं लाल कपड़े में बांदा लाते हैं जैसे कि पीपल के बांदे हैं अनार के बांदे हैं गुलर के बांदे होते हैं जो गुलर के बांदे होते हैं अति पवित्रा माने जाते हैं बांदे किसे बोलते हैं बोल सकते हैं ऐसा परजवी ब्रिक्षा जो कि स्वयम जमीन पे न उग करके दूसरे करेंगे मिक्ति भी लिप्टा होता है तो काम करना घुलार की बांद्र aparको व्भाग से अगर आज की दिन घुलार की बांदे मिले जाते हैं तो ले आना और इस बांदे को चांद की रोष्णी में रख करके आप दिजहवरी रख सकते हैं आप अपने घर के मुख्य द्वार पर लाल कपड़े में बांद करके आप इसे रख सकते हैं इसे आपके घर का बंधन होगा आपके घर में इस्थाई लच्मी को वास होगा कभी भी लच्मी आपके घर का परत्याग नहीं करेंगी हमारे धर्मसास्तर ये भी कहत आज के दिन अर्फाद्च जञिए। Detonant jurisdiction कालि ěता पक्रैल यहां थ्यान से सुनना आज के दिन अगर कोई विखती पांच गुलोर के फल लाते हैं इससे लाल कलर के चूनरी यह फिर लाल कलर की कपड़े में बांद करके और आज के दिन अबो को करना क्या है जो पांच फल लाएंगे इस अबो को पांच बर अपने घर से पूरी तरीके से घुमाना है घुमाने बाद इस फल को जा करके मालच्मी के मंदीर में चढ़ा करके आ जाना है लच्मी क मंदीर नहीं है तो आप जो है मालच्मी के खोटों क समीप में घींक दीपक जला करके चढ़ा सकते हैं इस उपाय से विक्ति के जन्मों की गरीबी मिढ जाती है ये भी कहा जाता है आज की दिन अगर कोई भी विक्ति गुलर की दूध निकाल करके लाते हैं और इस दूध में अगर बतासे को डुबा देते हैं और ये डुबेव के ब्रिक्ष में मा साक्षात लच्मी कवास माना जाता है भगवान नर्सिंग कवास माना जाता है तो इस दिन अगर गुलर के पत्ते में श्रीम लिख करके आपको सिंदूर से श्रीम लिखना होता है तो सिंदूर से श्रीम लिख करके अगर धन पेटी में रखा जा चांद की प्रवित मानस के सीध मंत्र बतारो जिस मंत्र को अगर आप जो चांद की रोष्णी में अर्थाद जो शरद पुनीमा को दिन एक नीचे में स्वक्ष आपको वस्तर बिचा लेने या फिर कोई आसनी ले लेने या फिर आप जो कंबल कभी आसन बना सकते हैं और इसे आपको च आपको आड़ बार जपना होता है ऐसा माना जाता है आज की दिन अर्थाद शरद पुनीमा कदिन को भी मंत्र जपते हैं तो अश्चीद हो जाते हैं जागरित हो जाते हैं तो एक काम करना जो रामचरीत मानस के मंत्र कहें हैं वो सोयम सीध होते हैं इसके ततकाल रिजल्ट से मातालशमी आपको धन प्रदान करेंगे आपनी जितने भी पैसे गवाएं हैं उससे डवाल आपको पैसे प्राप्त होंगे बस एक बार सच्चे मन से पूरे विश्वास के साथ यह मंत्र आपको जबने तब जाकर के आपको फैदा मिलेंगे रिजल्ट मिलेंगे इसके दक्षिड की तरह मुह करके मत जबना उत्तर की तरह मुह करके जबतें तभी शेयती उत्ता माना जाता है तो चौपाई नोट करें यह चौपाई नहीं चौपाई में ही मंत्र चुपे हैं गई बहोर गरीब नेवाजू सरल सबल साहीब रगुराजू एक बार फिर से धन से सुनना गई बहोर गरीब नेवाजू सरल सबल साहीब रगुराजू मेरे बिड़ो की स्क्रीन में भी यह सो हो रहे हैं देख ले न मैं एडिटर को बोलूँगा लिग दे न डेख लीजे इस पकार से सो हो रहे हैं तो आप इसे किसी पिएन कपी में नोट करके रख ले और इससे आप जो याद कर ले देखिए जो रामचरीत मानस है बहुत बड़ा मंत्रा का शागर है आप मान ले तो शब्द मंत्र है आप नहीं मानते तो जो मंत्र भी है वो आपको कारण नहीं करते आपके लिए कोई प्रभाण ही दिखाते तो जो शब्दा होते वहीं मंत्र होते रामचरीत मानस के हर शब् पदर रखने तब जाकर के आपको यह रिजल्ट मिलेंगे और इसके प्रमाड हमारे पास बहुंँ सारे हैं एक विडियो में मैं आप लोगों को इसका प्रमाड भी बताऊंगा हमने कितनी लोगों को यह उपाय बताएं और कितनी लोगों को लब मिले हैं तो बिल्कुल यह 90 लोगों को मिलते हैं जो लोग विश्वास करके यह मंत्र जबते हैं कि मंत्र की अपनी अलग ताक्त हो यह माने यह ना माने लेकिल मंत्र अपना प्रभाव बिल्कुल ही दिखाता है तो आज के जान का रीपर समा आप तक करता हूं दर्सकों अगर बीडिओ अच्छी